है Swara Unacademy Classes पर। आप सभी आ, लोगों ने चॉइस फिलिंग कर ली होगी BSc Nursing Counseling थ्रू जो neet यूजी के थ्रू हो रही है, उसमें चॉइस फिलिंग करके लॉक कर दिया होगा, क्योंकि आज 24 तारीख है और 24 तारीख तक आप सभी लोगों को लॉक कर लेना था। अब उसके आगे काफ़ी लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि हमें क्या 25-26 तारीख को ही जाना है, रिपोर्ट करना है वेरिफिकेशन के लिए। तो आइए समझते हैं पूरी प्रोसेस को। देखिए, जब पहले राउंड के लिए आपको क्या करना है, पहले राउंड में जब आप लोगों ने देखा कि चॉइस फिलिंग के लिए यहाँ एक एक चीज़ समझ सकते हैं, 17 तारीख से हुआ शुरू, फिर 19 तारीख से रजिस्ट्रेशन और पेमेंट की बात शुरू हुई, जो कि चला आपका 24 तारीख तक, यानी 19 तारीख से शुरू हुआ और कहाँ तक चला, आज 24 तारीख तक। अब यहाँ तक आप सभी लोगों ने देखिए यहाँ पर जो है लॉक कर लिया, चॉइस फिलिंग कर ली और लॉक भी कर लिया। अब लॉक करने के बाद आगे का जो स्टेप दिया गया है इसमें देखिए कहा गया है, जो हम इस स्टेप की बात कर रहे हैं आपके सामने है, आप देख सकते हैं 2 दिन का यहाँ पर मौका दिया गया है। किसे, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, इंस्टीट्यूट्स हैं, verification of internal candidates by the respective universities and institutes, ये खुद अपना वेरीफाई करेंगी जो कुछ इनको करना है। फिर उसके बाद यहां क्या करना है, प्रोसेसिंग ऑफ सीट अलॉटमेंट होगा 27 तारीख को, 27 से 28 तारीख का सीट अलॉटमेंट किया जाएगा। रिजल्ट आपको नहीं दिया जाएगा, यानी वो कार्यक्रम वहां, सेंट्रलाइज बॉडी में किया जाएगा। ये का-, कार्यक्रम होगा कि जब ये रिपोर्ट कर देगा कि ओके है, एवरीथिंग ओके है, तब यहाँ पर प्रोसेसिंग होने लगेगी सीट अलॉटमेंट की। और ये चलेगी कब तक, 28 तारीख तक कार्यक्रम चलेगा। 2 दिन वेरिफिकेशन हो गया, 25 और 26 को, 25 और 26 को वेरिफिकेशन यूनिवर्सिटीज और बाकी लोगों ने कर लिया, ओके। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, यहाँ आपको अलॉटमेंट लेटर शुरू बन जाएगा 28 को। 28 को जब बन जाएगा तो 29 तारीख को आपका रिजल्ट, यानी कि कहने का मतलब है कि अलॉट जो है आपका, देखिए यहाँ पर जो 29 डेट है, 29th डेट यहाँ पर अब देखिए हम इसे बॉक्स में बंद कर दे रहे हैं। इस रिजल्ट का मतलब समझिए आप, यहाँ पर बताया गया है कि जो, अ, कि संबंधित है कि 29th को, 29th को अलॉटमेंट लेटर जारी होगा, यानी आपका जो अलॉटमेंट लेटर है वो जारी किया जाएगा कब, 29 जनवरी को। फिर उसके बाद यही अलॉटमेंट लेकर और सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल लेकर आपको 30 तारीख को, 30 तारीख से लेके 30 जनवरी से लेके 4 फरवरी तक आपको संबंधित इंस्टीट्यूट में रिपोर्ट कर देना है। अभी तो आपको पता ही नहीं है कि कौन सा इंस्टीट्यूट आपको मिला है, अभी तो आपको पता ही नहीं है कि इंस्टीट्यूट कौन सा मिला है, तो आप रिपोर्ट कहाँ कर देंगे जाके? जब अलॉटमेंट लेटर मिलेगा तभी तो आप जान पाएंगे कि हमें रिपोर्ट कहाँ करना है, आप किस स्कूल को, किस कॉलेज या कहाँ जाएंगे। तो ये आप यहाँ पर जो है थर्टीथ जनवरी को जब रिजल्ट डिक्लेयर होगा तो उसके बाद अब थर्टीथ से चार जनवरी फरवरी के बीच में आप जाकर उस संबंधित इंस्टीट्यूट को रिपोर्ट कर देंगे। तो ये कार्यक्रम होना है, तो यानी रिपोर्टिंग आपकी कब होनी है ये आपने चीज़ों को देख लिया है और समझ लिया है। तो इस प्रकार आप समझ जाइए कि आपको कब जाना है, कब नहीं जाना है, क्या होना है, ये पूरी प्रक्रिया अब आप समझ गए होंगे आसानी से कि 25-26 को नहीं जाना है और आपको 30 तारीख से 4 तारीख के बीच में जाना है। Verification of internal candidates by the respective universities and institutes. तो इसी के साथ आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।